Hi friends, Vestige amazing products की सीरीज़ में आज हम जानेंगे वेस्टीज कैल्शियम टैबलेट्स के बारे में। आइए पहले जानते हैं calcium kya hai. दोस्तों, calcium एक खनिज है जिसकी मानव शरीर को बहुत आवश्यकता होती है। यह हमारे शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला खनिज है और अच्छे स्वास्थ्य के लिए calcium बहुत महत्वपूर्ण है। शरीर का निन्यानवे प्रतिशत calcium हमारी हड्डियों एवं दांतों में स्टोर होता है। हमारी हड्डियों की सेहत के लिए calcium बहुत ही ज़रूरी है। calcium हमारे शरीर में क्या कार्य करता है? calcium हमारी हड्डियों के विकास एवं हड्डियों को मजबूत बनाने का कार्य करता है। यह हमारे हार्ट को पंप करने में मदद करता है। हमारे ब्लड प्रेशर को मेंटेन रखने में calcium बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हमारे नर्वस सिस्टम में सिग्नल ट्रांसफ़र करने में सहायता करता है। हमारी मांसपेशियों को गतिशील बनाने में सहायक होता है। इसके अलावा भी calcium के बहुत सारे कार्य हैं। calcium का विटामिन डी से क्या संबंध है? कई बार आपने सुना होगा कि विटामिन डी के बगैर अगर calcium लेते हैं तो लेना और नहीं लेना दोनों बराबर होता है। दरअसल विटामिन डी calcium को अवशोषित करने में शरीर की मदद करता है। विटामिन डी का मुख्य काम calcium का आंतों द्वारा शोषण है। विटामिन डी का मुख्य सोर्स सूर्य का प्रकाश है। मनुष्य की त्वचा सूर्य के प्रकाश की सहायता से विटामिन डी संश्लेषित कर लेती है। calcium की कमी के क्या परिणाम है? वैसे तो calcium की कमी से बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, बट इसमें कुछ प्रमुख है, जैसे ऑस्टियोपोरोसिस। इस रोग में हड्डियां कमज़ोर हो जाती है और बार बार टूटने लगती है। ऑस्टियोपोरोसिस में दोस्तों हड्डियां इतनी कमज़ोर हो जाती हैं कि अगर आप स्लिप कर जाए, बाथरूम में गिर जाए, पैर आपका ऊंच नीच जैसे सरफेस में पड़ जाए तो हड्डियां फ्रैक्चर हो जाती है। इसके अलावा रिकेट्स, सूखा रोग जिसे कहते हैं, इसमें हड्डियां सॉफ्ट हो जाती है। इतनी सॉफ्ट हो जाती है कि वह मुड़ने लगती है और हमारे हाथ पैर कुछ मुड़े मुड़े अलग से एंगल में नज़र आते हैं। इसके अलावा टेटनी रोग है, इसमें नसों की गतिविधि अत्यधिक बढ़ जाती है, जिस कारण मांसपेशियों में संकुचन आने लगता है, खिंचाव आने लगता है। रूमेटाइड आर्थराइटिस, यह एक स्वप्रतिरक्षित रोग होता है जो ऊतकों में क्षति और जोड़ों में सूजन, जलन व लालिमा पैदा करने का कारण बनता है। रूमेटाइड आर्थराइटिस में हमारा इम्यून सिस्टम हमारे बॉडी के टिश्यूज को डैमेज करता है, जिससे हमें असहनीय दर्द होता है, सूजन होता है, हमारी स्किन रेड हो जाती है।
इसके अलावा calcium की कमी से हमारे नाखून कमज़ोर होते हैं, दांतों में और मसूड़ों में दर्द होता है, हमारा ब्लड प्रेशर हाई रहता है, थकान महसूस होता है, हम डिप्रेशन के भी शिकार हो सकते हैं। इसके अलावा भी calcium की कमी से बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। calcium के सोर्स क्या है? खासकर calcium डेयरी प्रोडक्ट्स में प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। फलों में, केला में, टोफू में, स्प्राउट्स में, सोयाबीन में, ओट्स में, मौसमी सब्जियों में। इसके अलावा आजकल लोग फूड सप्लीमेंट के रूप में भी calcium को ले रहे हैं। calcium हमारे रोज़मर्रा के खान पान से पूरा नहीं हो पाता, इसलिए डॉक्टर भी फूड सप्लीमेंट के रूप में calcium लेने की सलाह देते हैं। वेस्टीज आपके लिए लेकर आए हैं vestige calcium tablets. Vestige calcium के प्रत्येक टैबलेट में छह सौ पच्चीस एम जी calcium कार्बोनेट है, जो दो सौ पचास एम एल एलीमेंटल calcium के बराबर है और इसमें विटामिन डी थ्री दो सौ पचास इंटरनेशनल यूनिट होता है। दोस्तों, वेस्टीज कैल्शियम बिल्कुल ही किफ़ायती है, दो सौ सत्तर रुपये में हंड्रेड टैबलेट्स उपलब्ध है। वेस्टीज कैल्शियम के डोजेस क्या है? दोस्तों, वेस्टीज कैल्शियम खाने के बाद एक सुबह एक शाम लेना है। ध्यान रहे, calcium एक बार में एक ही टैबलेट लेना है। वेस्टीज कैल्शियम के फायदे के बारे में जानते हैं। वेस्टीज कैल्शियम मजबूत और स्वस्थ हड्डियों के निर्माण और रख रखाव में मदद करता है। यह हमारी दांतों की समस्याओं को भी दूर करता है। विटामिन डी थ्री के साथ मिलकर यह हड्डियों की डेंसिटी को बढ़ाता है और हड्डियों में होने वाले फ्रैक्चर की संभावना को कम करता है। calcium ऑस्टियोपोरोसिस होने की संभावना को भी कम करता है। यह बच्चों और महिलाओं के लिए विशेष रूप से उपयोगी है। दोस्तों, हमें calcium ज़रूर लेना चाहिए। आजकल फास्ट फूड से या जो हमारा लाइफ स्टाइल है, भाग दौड़ की जो ज़िंदगी है, उससे हम अपने खाने पर ध्यान नहीं दे पाते हैं। कहीं ना कहीं हमारा हेल्थी डाइट छूट जाता है, जिससे हमारे शरीर में calcium की कमी रह जाती है। इसलिए अपने शरीर में calcium की कमी को पूरी करने के लिए आप वेस्टीज कैल्शियम टैबलेट्स यूज कर सकते हैं। Thanks for watching video. I hope आप लोग ज़रूर वेस्टीज कैल्शियम का यूज करेंगे और अपने शरीर से बहुत सारे प्रॉब्लम को होने से रोकेंगे।